यूएस का जीडीपी डाटा आ चुका है एंड डाटा के साथ साथ देखेंगे कल मार्केट में क्या सेंटीमेंट हो सकते हैं। गाइस Nifty की एक्सपायरी है, वीकली एक्सपायरी है और मंथ का लास्ट डे है और गाइस दिवाली का दिन है। कल मार्केट में क्या मूवमेंट आने वाले हैं, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स जब ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होंगे तो हमें नजरें बना के रखनी है Nifty के अंदर। Nifty के अंदर गाइस बहुत पावरफुल एक रेजिस्टेंस बना हुआ है, पावरफुल सपोर्ट बना हुआ है, अगर वो ब्रेक हुआ तो मजा आ जाएगा। और जो मैंने स्टॉक बताया है आज आपको, आज तीन बजे जो स्टॉक बताया है उस स्टॉक के बारे में फिर से बात करेंगे और वो बड़ा फायर करने वाला है गाइस। तो अभी मार्केट जित काफ़ी ज़्यादा डाउन आया है ना, तो अपने को बाय ऑन डिप की अपॉर्चुनिटी दे चुका है। अगर ऑप्शन स्टॉक करना चाहते हो वो भी मज़ा आने वाला है आपको। और परसों है गाइस मुहूर्त ट्रेडिंग, कि मुहूर्त ट्रेडिंग को क्या करना है वो कल मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा। आज मैं वीडियो बनाने वाला था, मेरे पापा का ऑपरेशन हुआ था, so I am very sorry आज मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम दे नहीं पाया था गाइस। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर आप बिल्कुल नए हो तो गाइस टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे इसके बारे में भी गाइस वीडियो आने वाला है। जो आपको दिख रहा है स्टॉक गाइस दो लाख छत्तीस हज़ार दो सौ पचास, तीन रुपये का स्टॉक सीधा गाइस फायर कर गया। एंड ये आपके लिए ब्रॉडकास्ट के साथ आएगा। अपना स्टूडेंट है गाइस, करोड़पति बन गया। I am very very happy. So guys यहाँ पे बात करेंगे कि जीडीपी डाटा जो आ गया है, वीडियो बनाया है सिर्फ यूएस का जो जीडीपी डाटा आया है वो गाइस जो आया है 2.8%, आप इसे गुड कह सकते हो। जीडीपी डाटा अच्छा आया क्योंकि आपको पता है पाँच नवंबर को इलेक्शन रिजल्ट है, तो यहाँ पे डाटा तो अच्छा लाना ही पड़ेगा। और इसी के साथ साथ गाइस बहुत सारी चीज़ें जो आज मार्केट मूवमेंट कर रहा था आपको अपडेट तो कर ही रहा था, और एक पेपर ट्रेड भी बनाया था और लेवल्स भी भेजे थे, परफेक्टली वर्क हुए थे और मैंने आपको लेवल्स वगैरह एडवांस वीडियो हर एक चीज़ यहाँ पे अपडेट मैंने कर दी थी। नाउ बात करते हैं सबसे पहले यूएस का डाटा। इसके साथ साथ तीन चीज़ें और देखनी है। आज जो डाटा आना था यूएस का आ चुका है, जीडीपी डाटा, ठीक है ना, अच्छा डाटा आया यहाँ पे एक्चुअल 2.80, ठीक है। इकतीस अक्टूबर कल सुबह सात बजे चाइना का डाटा आने वाला है, ठीक है ना, वो अपडेट मैं आपको दे दूंगा मॉर्निंग वाले वीडियोस के अंदर। लेकिन कल सुबह जापान का डाटा भी आने वाला है भाई इंटरेस्ट रेट का। तो गाइस कल का डे अल्टीमेट नहीं फायर डे होने वाला है, फायर डे, बहुत सारे डाटा आने वाले हैं और कल शाम को एक और डाटा आने वाला है, ठीक है ना। परसों एक नवंबर को एक और डाटा आने वाला है, लेकिन परसों गाइस अपना छः बजे से लेके सात बजे शाम तक मुहूर्त ट्रेडिंग है। कल मैं वीडियो बनाऊंगा कि मुहूर्त ट्रेडिंग अपने लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें, ठीक है ना। और याद रखिएगा अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन नहीं होगा, इस डिस्क्रिप्शन पे इस वीडियो के लिंक है, वहीं से आप ज्वाइन करना कि मेरे नाम से कोई भी पैसा मांगता है तो मत देना। कल गाइस ऑलरेडी मैंने आपको बोल दिया कि गाइस देखो, कल अगर आपने आज के लिए बीटीएसटी लिया तो मैंने बोला कि भाई hedging dear students today bank Nifty and fin Nifty दो परसेंट अप, और कल गाइस जब मार्केट दो परसेंट ऑलरेडी एक दिन में टारगेट दे दिया दो परसेंट, एक हज़ार प्लस bank NIFTY एक ही दिन में चला गया तो दूसरे दिन थोड़ा रिस्की हो जाता है। जैसे आज आपने देखा without hedging no BTST, hedging is very important, ये आपको बना के भेज दिया था तीन बज के अठारह मिनट पे। अब नहीं लो तो वो आपकी इच्छा गाइस, एक तरफा जाते हो या फिर आप करते हो, वो आपकी इच्छा है ना गाइस। मेरा काम है आपको सही राय देना, सही गाइडेंस देना। ओके, अब बात करते हैं गाइस ग्लोबल मार्केट की। ग्लोबल मार्केट कहाँ चल रहा है? देखो जीडीपी डाटा अच्छा आया, डाउ जोन्स तो भागेगा ही, 211 पॉइंट प्लस चल रहा है Dow Jones. US market bullish है और यूरोपियन मार्केट साइडवेज नेगेटिव कल भी इसी तरह से दिखाया था, आज भी सेम चल रहा है, ठीक है ना। एंड गिफ्ट Nifty थोड़ा नाटक कर रहा है, चौबीस तीन सौ पचास, और थोड़ा साइडवेज चलने की कोशिश कर रहा है। और कल मेगा एक्सपायरी है, हमें क्या ध्यान में रखना है और इंपॉर्टेंट डाटा देख लेते हैं, डीआईआई और FII data. DII again guys यहाँ पे देख रहे हो बाइंग करने को मिला है, एफआईआई सेलिंग, बट आप कहोगे तो एक सौ सौ करोड़, ओनली सौ करोड़ का हल्का सा सेलिंग है, मतलब साइडवेज कह सकते हो, फुल्ली साइडवेज डीआईआई एफआईआई डाटा दिख रहा है मुझे। ओके, एंड नाउ हम चलते हैं सबसे पहले भैया Nifty पे। तो Nifty का गाइस मैं सारा लेवल्स रिमूव कर रहा हूँ आपके सामने, लाइव प्रूफ लाइव लेवल्स बनाएंगे हम। और इंपॉर्टेंट आप देखोगे यहाँ पे Nifty के अंदर तो एक छोटी सी चीज़ आपको समझ में आ रही होगी कि Nifty जो ये जो लो है और यहाँ पे ये जो प्रीवियस जो आप कह सकते हो 24 अक्टूबर का, 25 अक्टूबर का और 28 अक्टूबर का, 29 और आज ये मार्केट चौबीस हज़ार एक पाँच सौ का लेवल नहीं ब्रेक कर पा रहा है, 24,500 लेवल ब्रेक नहीं कर पा रहा है। इसका मतलब मार्केट में यहाँ पे सेलर्स काफ़ी एक्टिव है। जब तक चौबीस पाँच सौ का लेवल नहीं तोड़ पाएगा मार्केट, हम अपसाइड के लिए प्लान नहीं करेंगे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगर कल मार्केट इस तरह से बाहर निकल जाता है तो मज़ा आ जाएगा और परसों के लिए तो भाई आ, बड़ा फायर हो जाएगा, ठीक है ना गाइस। मज़ा आने वाला दिवाली धमाका। और ऊपर साथ ही साथ guys US election next week तो गाइस काफ़ी ज़्यादा फायर होने वाला नेक्स्ट वीक में। कुछ इंपॉर्टेंट जो स्टॉक है जो सपोर्ट पे है, अगर बढ़िया हो जाता है सब कुछ तो गाइस मज़ा आ जाएगा। गुड बाई ऑन डिप वाला हर एक स्टॉक में मिलेगा, ठीक है ना। जो इंपॉर्टेंट स्टॉक था जो मैंने आपको बताया था किसके अंदर बीटीएसटी प्लान कर सकते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं Nifty की। जो Nifty की है कल एक्सपायरी नंबर वन, दूसरा वीकली एक्सपायरी मंथली एक्सपायरी है, सो सारे स्टॉक्स कल रॉकेट बनेंगे, वो सारी चीज़ें दिखेगी। और आज जो Nifty था वो कमज़ोर था zero point five percent and bank Nifty जो कमज़ोर था गाइस वो थोड़ा ज़्यादा कमज़ोर था, फिन Nifty उससे भी ज़्यादा कमज़ोर था। ओके, Nifty के अंदर यहाँ पे देखेंगे 24,300 आज का लो होता है, मैं एक लेवल बना देता हूँ और एक मैं प्रीवियस डे का भी लो पे आ जाता हूँ, ठीक है ना। कहीं ना कहीं ये भी मेरा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन रहा है 24,140 और यहाँ पे प्रीवियस रिसेंटली जो 24 अक्टूबर का वो भी मैंने लो बना दिया है 24,070 का।
सिर्फ इतना ही लेवल्स पे ध्यान देना है गाइस। और अगर चौबीस पाँच सौ का लेवल तोड़ दिया तो गाइस सीधे चौबीस सात सौ पे जाएंगे अपन। सीधे कितने पे जाएंगे, चौबीस छः सौ नहीं चौबीस सात सौ, बट फिर भी अपन चौबीस छः सौ पे भी एक लेवल बना देते हैं। ये लो अपने लेवल्स बन गए Nifty में, बड़ा धमाका होने वाला है। अगर ये लेवल्स किस तरह से वर्क करेंगे तो हमें फायर करना है। तो now guys आज का हाई और लो बना चुके हैं अपन। ये मार्केट का आज का हाई है, ये मार्केट का आज का लो है। मार्केट इस तरह से साइडवेज हो गया और मैंने बोला था अगर मार्केट 300 का लेवल तोड़ेगा तो ही अपन डाउन साइड के लिए बीटीएसटी प्लान करेंगे और 400 का लेवल तोड़ेगा तो हम अप साइड के लिए प्लान कर सकते हैं। ना मार्केट 300 का तोड़ पाया ना 400 का तोड़ पाया है। इसके बीच में मार्केट कल ओपन होने वाला है, आपका ध्यान रखिएगा। अगर 400 का लेवल तोड़ता है लाइव में तो गाइस हम अपसाइड के लिए प्लान करेंगे। जो पहला टारगेट अपना रहेगा वो रहेगा आज का सेम हाई, सेम हाई ये रहेगा। और रीटेस्ट लेके अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो अपने लिए अपसाइड के लिए और बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिलेगा 24,600, 24,700। ये 300 पॉइंट की रैली अपने को अपसाइड में देखने को नजर आ रही है। और नाउ आरएसआई थोड़ा सपोर्ट नहीं कर रहा है और 200 ईएमए के नीचे मार्केट है तो कहीं ना कहीं 200 ईएमए भी सपोर्ट नहीं कर रहा है। जब तक 200 ईएमए के ऊपर नहीं भागेंगे गाइस हम बुलिश नहीं होंगे। आप देखोगे यहाँ पे number one, number two, number three, market ने ट्रिपल टॉप बना दिया लेकिन ये 200 ईएमए को तोड़ नहीं पा रहा है। इस बार तोड़ दिया तो समझ लो गाइस पावरफुल रेजिस्टेंस को मार्केट ब्रेक करेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। नाउ 24,300 का अगर सपोर्ट तोड़ दिया मार्केट ने, अगर 40 पॉइंट गैप डाउन हो जाता है या फिर साइडवेज होके अगर 24,300 का लेवल तोड़ दिया गाइस तो सीधा पहला जो टारगेट रहने वाला है वो हमारा 24,200 का एक कहीं ना कहीं राउंडिंग अपना सपोर्ट है। तो 24,200 पे भी मार्क करूंगा, 24,200 ये तो आपको एक तरफा 100 पॉइंट टारगेट मिलेगा ही मिलेगा। उसी के साथ साथ गाइस 24,140 और 24,076 और 24,000 का पावरफुल सपोर्ट अपने लिए डाउन साइड है। तो आप कल के लिए अच्छे लेवल्स निकल के आए हैं इस जोन के बीच में, नो ट्रेडिंग जोन। इसके ऊपर गया तो अप साइड के लिए, इसके डाउन गया तो डाउन साइड के लिए, और अगर यहाँ पे आ गया तो रिवर्सल भी मिल सकता है, ब्रेकआउट हो गया तो गाइस बड़ा फायर देखने को मिल सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। Nifty का कल एक्सपायरी है, कल अल्टीमेट अपने को फायर देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं यहाँ पे Nifty इस ट्रेंड लाइन को भी फॉलो किया है, ट्रेंड लाइन पे जाके क्लोज होने की कोशिश की, थोड़ा सा धर्म संकट में डाला है, लेकिन भाई हमने तो Nifty में बीटीएसटी लिया ना bank NIFTY में, हम सिर्फ स्टॉक में बीटीएसटी लिया और कल वो स्टॉक फायर करने वाले हैं। ओके गाइस, तो ये है लेवल्स Nifty के। बात करते हैं bank NIFTY की, तो bank Nifty गाइस ओपन होता है एक साइडवेज, जो मार्केट ने आज देना था वो मार्केट कल ही दे, दे के चला गया। कल मार्केट, आज मार्केट ने क्या किया, डाउ थ्योरी को फॉलो किया है। डाउ थ्योरी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं आपके लिए फ्री में वीडियो बनाने वाला हूँ डाउ थ्योरी के ऊपर। ओके, और मार्केट जो गाइस था पहले जो 10 बजे जो मार्केट मूवमेंट था उसी रेंज में साइडवेज हो गया। जीरो टू हीरो का आज मौका नहीं दिया। कल हमारा zero to hero three point five x movement कर गया, 60 रुपये की कॉल दो सौ ढाई सौ चली गई। आज जीरो टू हीरो मूवमेंट नहीं बना तो हमने प्लान नहीं किया। उड़ते तीर नहीं लेते इस रोज रोज, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। लेकिन कहीं ना कहीं हम 200 ईएमए के ऊपर हैं, बुलिश हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और कहीं ना कहीं यहाँ पे ग्रीन पैसा पड़ा है, अगर मार्केट कल गिर जाता है तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है अपने को कि इक्यावन हज़ार छः सौ का टू हंड्रेड ई एम ए है, पहला सपोर्ट है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बायर्स भी बैठे हैं, ऊपर से टू हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट भी है। जो ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, ये मैंने नहीं बनाया है, ये ऑटोमेटिकली इंडिकेटर ने बनाया है, ठीक है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ पे है, इक्यावन पाँच छः सौ का लेवल तोड़ेगा तो सीधा अपन इक्यावन तीन सौ, इक्यावन दो सौ सत्तर पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक क्रिटिकल जोन है, पहले आपने यहाँ पे भी देख लिया होगा गाइस, तो इस जोन में थोड़े से अपन फिर से रिस्की आ जाएंगे, याद रखिएगा। इक्यावन सात सौ तीस का लेवल तोड़ेगा तो डाउन साइड के लिए मूवमेंट है। एक वापस जोन में आ गया तो गाइस पहला टारगेट बावन दो सौ और सेकंड टारगेट जो हमारा रहेगा बावन हज़ार तीन सौ पचास। लेकिन याद रखिएगा बावन हज़ार तीन सौ पचास टूट गया ना तो अपने को एक बढ़िया तरीके से फायर देखने को मिलेगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा गाइस। बढ़िया एक फायर देखने को मिलेगा हमें, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ओके, एंड अप साइड के लिए एक बड़ा लेवल्स के लिए मैं वेट कर रहा हूँ। हो सकता है कल मार्केट आपका ये लेवल तोड़ने के बाद एक रॉकेट बन जाए। अगर जब तक ये लेवल नहीं टूटेगा बावन दो सौ और बावन तीन सौ पचास, हम एक कंटिन्यू बुलिश में नहीं जाएंगे, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बट जीडीपी डाटा अच्छा आया और सुबह भी मैं मॉर्निंग में आपके लिए आठ बजे वीडियो बना दूंगा कि सुबह का डाटा क्या है क्या नहीं है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। फिर Nifty ने भी अच्छा मूवमेंट किया, फिर Nifty भी धीरे धीरे डाउन आया, कहीं ना कहीं यहाँ पे भी बाइंग प्रेशर ज़्यादा है। फिर Nifty के ऊपर अगेन यहाँ पे बायर्स एक्टिव हो गए, मिड कैप Nifty भी डाउन आया गाइस। मिड कैप Nifty हो सकता है कल गैप डाउन हो जाए, लेकिन गैप डाउन होने के बाद यहाँ पे सपोर्ट लेके वापस रिवर्सल कर ले। अपने को बीटीएसटी में आज ध्यान देना नहीं था, मार्केट कहीं पे भी ओपन हो साइडवेज ओपनिंग की कोशिश करेगा। डाटा बुलिश आया, अभी तो दो डाटा जापान का चाइना का और आने वाला है, अभी तो सुबह और चेंजिंग होगी, गेम चेंजिंग होगी। बट आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक ने ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया था bank NIFTY को। और जो बात कर रहा हूँ स्टॉक की वो है गाइस हीरो मोटो। हीरो मोटो ने अच्छा मूवमेंट किया यहाँ पे। हीरो मोटो एक मार्केट देखो क्लोजिंग करते हुए मार्केट गाइस सीधा यहाँ पे पाँच हज़ार पचास पे चला गया। और मैंने आपको बताया था वीडियो पे, जब मैंने यहाँ पे वीडियो बनाया था, यहाँ पे ब्रेकआउट किया, वीडियो बनाने के बाद मार्केट ने same day intra BTST target done किया है। कितने पॉइंट का? 160 पॉइंट का, 160 पॉइंट का टारगेट डन किया है, वो किया गाइस हीरो मोटो, आप यहाँ पे कह सकते हैं। Okay guys, and crude oil को मैं अगर देखता हूँ, क्रूड ऑयल के अंदर मार्केट में बुलिश मूवमेंट बन चुका है, क्रूड ऑयल कंटिन्यू बुलिश है। एंड गिफ्ट Nifty थोड़ा यहाँ पे डाउ जोन्स 200 पॉइंट के आसपास बुलिश है। बिटकॉइन अपने all near by all time high के आसपास जाके साइडवे चल रहा है। गोल्ड टॉप पे बैठा है गाइस, ऑल टाइम हाई पे है। तो मज़ा आने वाला है कल का डे और परसों का डे काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। ओवर ट्रेड मत करना, त्यौहार के दिन जितना ज़्यादा पैसा कमाओगे, सेव करके रखोगे, उतना अच्छा रहेगा हमारे लिए। Okay guys, thank you.